Student welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे गतिमान आवेश और चुंबकत्व, जो कि चैप्टर नंबर एनसीईआरटी का फोर है। इससे जितने भी important question होने वाले हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में ज़रूर आते हैं, ऐसे क्वेश्चन के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले हम पढ़ने वाले हैं ऑब्जेक्टिव, यानी जो ऑप्शन वाला क्वेश्चन होता है। फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे वन नंबर के जो क्वेश्चन आंसर होते हैं, उसके बाद हम पढ़ेंगे न्यूमेरिकल। आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है और न्यूमेरिकल को ज़रूर देखिए, ये एग्जाम में लगभग हर साल आते हैं क्वेश्चन और दस साल से रिपीटेड क्वेश्चन है। तो देख लेते हैं पहला क्वेश्चन, गतिल गतिशील आवेश उत्पन्न करता है। तो देखिए स्टूडेंट, जो गतिशील आवेश होता है वो क्या क्या उत्पन्न करता है। तो आपका ऑप्शन दे रखा है केवल वैद्युत क्षेत्र, ठीक है। अगर एक आवेश गतिशील है तो वो क्या क्या उत्पन्न करेगा, केवल चुंबकीय क्षेत्र, वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों, वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र में से कोई नहीं। तो देखिए वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करेगा। जैसा कि आपको फैराडे ने बताया था कि फैराडे के अनुसार, नियम के अनुसार ये स्पष्ट हो जाता है कि जब किसी धातु में, ठीक है, कि जब किसी धातु में हम चुंबक या धारा को प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है और विद्युत क्षेत्र भी उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। तो और इससे और अन्योन्य प्रेरण से भी आपको स्पष्ट होता है कि आप जब एक कुंडली में धारा के मान को परिवर्तन करते हो तो दूसरे में विक्षेप उत्पन्न होता है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ये वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्टूडेंट, वह है चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है। तो चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है वेबर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद दे रखा है कि यहाँ पे ये important question है कि म्यू not epsilon not के पावर माइनस एक बटे दो का मान होता है। तो स्टूडेंट हम जानते हैं कि ये जो इसको हम सॉल्व कर कर समझेंगे कि सी बराबर होता है one upon mu naught epsilon naught, ठीक है। जहाँ पे सी क्या है, ये है प्रकाश का वेग, ठीक है, प्रकाश का वेग। तो वेलोसिटी ऑफ ए लाइट है, तो सी बराबर हम जानते हैं क्या होता है, थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड होता है, ठीक है। तब इसका मान हमको इसमें से निकालना है, लेकिन ऐसा मान दे रखा है यहाँ पे, लेकिन किलोमीटर पर सेकेंड है, ठीक है। तो ये तो ऑप्शन हो नहीं सकता। और यहाँ पे थ्री इंटू टेन के पावर एट दे रखा है, लेकिन इसका जो मात्रक है इसको देखना है, ठीक है। अगर ये मात्रक अगर आप नहीं ध्यान दोगे तो इस पर टिक मारकर चले आओगे। तो ये है सेमी पर सेकेंड, ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। और ये तो अलग है बिल्कुल, ये, ये अब देखते हैं होगा कौन। देखिए ये मीटर पर सेकेंड है, इसके मात्रक को देखिए, और इसको हम सेमी पर सेकेंड में बदलने के लिए ना सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि ये एक मीटर में कितना सेंटीमीटर, एक मतलब कि ये ये जो मीटर है तो आपका सौ मीटर में कितना सेमी, एक सेमी में आपको ये, ये एक मीटर में सौ सेमी, ठीक है, एक मीटर में सौ सेमी, तो सौ से इसमें हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई करें थ्री इंटू टेन के पावर एट इंटू टेन के पावर दो, ठीक है। दो क्यों लिख रहे हैं, दस दहा में सौ, इसका वर्ग करेंगे तो इस पे ये मल्टीप्लाई में घातें जुड़ जाती है, तो आठ और दो को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री इंटू टेन के पावर टेन, ये हो जाएगा सेमी पर सेकेंड, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन देख सकते हो आप यहाँ पे थ्री इंटू टेन के power ten semi per second, option number second आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट और important question जो है उसको देख लेते हैं। ये देखा कि चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक है। तो स्टूडेंट हम जानते हैं कि चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का जो मात्रक होता है वो वेबर पर मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। ये अब उसके बाद नेक्स्ट और important question की बात कर लेते हैं। तो ये देखिए समझने वाला क्वेश्चन है कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, यानी कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र है ये, ठीक है, ये कोई चुंबकीय क्षेत्र है में बल रेखाओं के समांतर एक इलेक्ट्रॉन जिसका आवेश ई है, मान लीजिए इसमें एक इलेक्ट्रॉन है और जिसका आवेश क्या है, ई है, ठीक है, वेग भी से चलता है, इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल है। अब देखिए जब ऐसा कंडीशन होता है तो हम जानते हैं कि जो इस पर लॉरेंज बल लगता है यह बराबर क्या होता है, Q V B sine theta, ठीक है। अब ये समांतर गुजर रहा है तो इनके बीच जो कोण बनेगा वो कितना बनेगा, जीरो अंश। तो एफ बराबर हो जाएगा Q V B sine zero अंश, ठीक है। तो साइन जीरो अंश की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो अगर जीरो की वैल्यू जीरो रख देंगे तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यह बराबर आपको क्या प्राप्त हो जाएगा, जीरो, अर्थात इसका जो ऑप्शन नंबर सेकेंड है शून्य, वो हो जाए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब इसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट और important question है जो आपके बोर्ड एग्जाम में आ भी सकता है। चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत भी वेग से चलने वाले आवेश क्यू पर लगने वाला बल एफ का मान होगा। इसमें दे रखा है कि आ, ये कह रहा है लंबवत, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, आ, हम जानते हैं कि जो लॉरेंज बल होता है Q V B sine theta, ठीक है, साइन थीटा, तो थीटा बराबर यहाँ क्या रखेंगे, लंबवत के लिए नब्बे अंश रखते हैं, ठीक है, लंबवत के लिए नब्बे अंश रखेंगे तो एफ बराबर हो जाएगा क्यू वी बी साइन नब्बे अंश, ठीक है। नब्बे अंश की वैल्यू क्या होती है, वन, तो एफ बराबर क्या आ जाएगा, केवल यह बराबर क्यू वी बी। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो है करेक्ट आंसर। इसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट, लॉरेंज बल क्या है, ठीक है, बहुत important question है। तो देखिए चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाले बल को लॉरेंज बल कहते हैं। तो लॉरेंज बल का जो सूत्र होता है वो होता है एफ बराबर Q V B sine theta. यानी इसका कहने का मतलब कि कोई चुंबकीय क्षेत्र है, मान लेते हैं ये कोई चुंबकीय क्षेत्र है ऐसे ऐसे, इसमें कोई आवेश गतिमान कर रहा है, उस पर एक बल कार्य करेगा, उसी बल को क्या कहेंगे, लॉरेंज बल कहेंगे। अब नेक्स्ट और important question देख लेते हैं स्टूडेंट, एम्पियर का परिपथ नियम लिखिए। तो एम्पियर का परिपथ यानी किसी बंद परिपथ की ना, तो मान लेते हैं ये कोई परिपथ है, अब ये परिपथ कैसा है, बंद कर देते हैं, बंद सीमा के अनुसार चुंबकीय क्षेत्र बी का, चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन, रेखी के समाकलन के लिए समाकलन का चिन्ह, रेखी के लिए क्या लगाते हैं डी एल, रेखी समाकलन पथ द्वारा घिरी, यानी कि पथ द्वारा घिरी नाइट के लिए क्या लगाते थे, बराबर घिरी धारा आई का, आई का म्यू नॉट गुना होता है। यही क्या है, एम्पियर का परिपथ नियम। आपको एक बार में समझ में आ गया होगा कि किसी बंद परिपथ की ये एक हमने परिपथ लिया, ये क्या है, बंद है, इस पर चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखी समाकलन के समाकलन का चिन्ह रेखी के लिए, रेखी जो होता है डी एल, एल यानी लाइन, लाइन यानी रेखा, लाइन, लाइन यानी रेखा का पथ द्वारा घिरी नेट, नेट के लिए हमने बराबर का चिन्ह लिखा, धारा आई का म्यू नॉट गुना होता है। अब इसके बाद तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है स्टूडेंट, दिखाइए कि निर्वात में प्रकाश की चाल सी बराबर under root mu naught epsilon naught होती है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली हम जानते हैं कि mu by four pi equal होता है टेन के पावर माइनस सेवन, ये होता है। और जानते हैं कि one upon four pi epsilon naught equal होता है नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, जैसा कि आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ रखा है। इसको मान लेते हैं क्वेश्चन फर्स्ट और इसको मान लेते हैं क्वेश्चन सेकेंड। अब ये समीकरण एक को समीकरण एक में दो से भाग देने पर, ठीक है, इसको लिख लेंगे हम कि समीकरण एक में दो का भाग देने पर, दो से, ठीक है, समीकरण दो से भाग देने पर, यानी कि दो से दे दें भाग देने पर, अगर आप इसको भाग दोगे तो आएगा क्या, समीकरण एक पहले इसको इसमें भाग देंगे, ठीक है, इसका इसको इसमें देंगे, फिर इसको समीकरण एक क्या है लिख लेंगे हम म्यू बाई फोर पाई, ठीक है। अब इसके इधर वाला लिख लिए तो इसके भी इधर वाला लिख लेंगे, तो ये हो गया one, one upon four pi epsilon naught. अब देखिए म्यू बाई फोर का जो वैल्यू है उसको लिख लेंगे टेन के पावर माइनस सेवन, टेन के पावर माइनस सेवन अपान इसकी जो वैल्यू है इसको लिख लीजिए नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, ये हमने लिख लिया। अब लिखने के बाद देखिए करते क्या हो, सिंपली आपको कर क्या देना है, यहाँ से ऐसे कर जी से पता चलता है कि नेक्स्ट स्टेप इसको एरो को जरूर लगाया करिए, ये इंपॉर्टेंट होता है। ये हो गया म्यू अपान फोर पाई। अब देखिए ये ऊपर जाएगा तो एक बटा के फोर पाई एप्सिलॉन not है, तो गणित का रूल कहता है कि ये उल्टा हो जाएगा, तो ये हो गया four pi epsilon naught upon one, ये उल्टा हो गया। स्टूडेंट अगर इससे पहले का जो चैप्टर हमने पढ़ा रखा है, ठीक है, सफलता सीरीज में, अगर आप उसको नहीं देखे हो तो आप क्या करो, जाकर देख सकते हो, ठीक है, जिससे आपका नॉलेज भी स्ट्रांग हो रहा। मैं उसमें बिल्कुल बेसिक बताया हूँ। तो देखिए यहाँ पे फोर पाई से फोर पाई कट गया और आपका बचा क्या, mu epsilon naught equal ten के power minus seven upon nine into ten के पावर नाइन।
ये हो गया। अब देखिए करते क्या है कि यहाँ पे म्यू not epsilon not हो गया तो दस की पावर माइनस सात ऊपर है, ठीक है। अगर ये नीचे आएगा तो ये प्लस में हो जाता है। इसका गणित का रूल कहता है कि अगर ये माइनस में है, अगर नीचे आएगा तो ये प्लस में हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन बटा के नाइन इंटू टेन के पावर नाइन इंटू टेन के पावर प्लस सात, ठीक है। माइनस सात था तो नीचे आया तो क्या हो गया, प्लस सात। अब इसके बाद हो गया mu naught epsilon naught equal हो गया वन अपान नाइन इंटू, अब देखिए मल्टीप्लाई, गणित का रूल कहता है कि मल्टीप्लाई में जो घातें होती है वो ऐड हो जाती है, तो नौ सात को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन यानी सोलह हो जाएगा। अब देखिए स्टूडेंट करते क्या है कि म्यू नाट और इप्साइलन नाट की जो वैल्यू होती है वन अपान, देखिए ये जो नौ है, ठीक है, नौ को हम किसमें लिख सकते हैं, सारी इसको आप इसको ब्रैकेट कर दीजिए, ठीक है, ब्रैकेट में है ये, अभी रूट नहीं है ना। तो देखिए तीन को क्या लिख सकते हैं, स्क्वायर लिख सकते हो, इंटू टेन के पावर आठ का स्क्वायर लिख सकते हो। अगर इन दोनों को आप चाहो तो थ्री गुणित टेन के पावर एट का स्क्वायर लिख सकते हो, यानी तीन का भी स्क्वायर हो जाएगा, आठ का आठ दूना सोलह, यानी इसके पावर का क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई। दो का मतलब होता है कि इस पर भी स्क्वायर हो जाएगा और इस पर भी, तो इस पर स्क्वायर करोगे तो इसका मल्टीप्लाई इससे हो जाएगा, तो आठ दूना के सोलह और इसका तीन त्रिके के नौ, तो यानी इसको हम आठ गुणित दस के पावर, अरे सॉरी तीन गुणित तीन गुणित दस के पावर आठ का स्क्वायर लिख सकते हो, ठीक है, ये लिख दिए। अब हमें प्रूफ क्या करना है, सी बराबर, अब जानते हो इस ये जो है प्रकाश की जो चाल होती है वो होती है थ्री इंटू टेन के पावर एट, ठीक है, मीटर पर सेकेंड। तो ये हो गया, तो आप क्या कर सकते हो, इसकी जगह पे सी रख दोगे, ठीक है। आप रखे तो आया क्या कि वन बटा के सी का स्क्वायर। अब यहाँ से सी स्क्वायर की वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है, जैसा कि आप देखे थे तो सी स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये, यानी इसको इसकी वैल्यू निकालना है तो इसको इधर इस तरफ ले आएंगे और इसको इस तरफ ले आएंगे, तो ये हो जाएगा सी का स्क्वायर इक्वल वन अपान के म्यू नाट एप्सिलॉन not. अब देखिए ये, ये स्क्वायर है तो इसको क्या कर देगा, रूट कर देगा, ठीक है। तो सी बराबर हो जाएगा one up one upon mu naught और एप्सिलॉन not under root में हो जाएगा। ये कैसे हुआ आप समझ पा रहे हो? अगर देखिए दोनों तरफ का हम रूट कर दें ना, जैसे देखिए समझने के लिए आपको बता दें, जैसे सी का स्क्वायर है और ये हो गया one upon mu naught epsilon naught का स्क्वायर। अगर इसका भी रूट लें और इसका भी रूट लें, ठीक है, तो रूट का वैल्यू मतलब होता है कि पावर पे एक बटा के दो, तो ये सी का स्क्वायर है यानी दो के पावर, इसका मतलब हमने क्या बताया करड़ी का एक बटा के दो, तो दो से दो कट गया और ये हो गया one upon mu naught epsilon naught, ठीक है। ये बेसिक चीज़ है। अगर सी की वैल्यू यहाँ से ये आ गया तो यहाँ से हमने लिख दिया, ये आपके समझने के लिए था, इसको लिखना ज़रूरी नहीं होता है।
तो आपको करना क्या है, ये हो गया। अब जानते हो कि अंडर रूट प्लस वन का मान यानी अंडर रूट वन का मान प्लस वन होता है, ठीक है। तो आप इसको बाहर लिख सकते हो, तो सी बराबर हो गया वन अपान म्यूम नाट और इप्साइलन नाट। ये इसका क्या हो गया, ये प्रकाश की चाल है, इसका मात्रक मीटर पर सेकेंड होता है। तो ये देखिए हमको यही प्रूव करना था और हमने लास्ट में कर ही दिया स्टूडेंट। ये देखिए अब इसके बाद आइए न्यूमेरिकल को सॉल्व कर लेते हैं। ये बहुत important question है, इसको आप ज़रूर तैयार कर लीजिए। अब देख लेते हैं, दे रखा है एक सीधे लंबे तार से दो सेमी दूर पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता दस के पावर माइनस छः टेस्ला है। तार में वैद्युत धारा की गणना करना है, यानी वैद्युत धारा को ज्ञात करना है, करना है। तो स्टूडेंट हम जानते हैं जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र होता है वो होता है टू, ठीक है, mu upon two pi I by R, ठीक है। ये इसको फोर पाई भी लिख सकते हो तो इसका वैल्यू चेंज हो जाता है केवल, ठीक है। तो हो गया म्यू अपान टू पाई। अब हमें वैल्यू की देखिए कि क्या एक सीधे लंबे तार से दो सेमी दूर, यानी कि आर की वैल्यू क्या लिखा है दो, दो गुणित दस के पावर माइनस दो, एक इसको बदल देगा, मीटर में बदल दिया। और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता यानी बी की जो वैल्यू दे रखा है टेन के पावर माइनस सिक्स टेस्ला है। तार में विद्युत धारा ज्ञात कीजिए। तो आपको वैद्युत धारा यानी आई की वैल्यू ज्ञात करनी, तो आई की वैल्यू ज्ञात करने के लिए हम करेंगे क्या, आई का वैल्यू यहाँ पे रहेगा और ये क्या हो जाएगा, पक्षांतर हो जाएगा, तो ये इस पर जाएगा तो उल्टा हो जाएगा, यानी टू पाई अपान म्यूम हो जाएगा, ठीक है। और ये हो जाएगा, ये हो जाएगा R into B, R into B. देखिए स्टूडेंट ये हो गया। अब आपको करना क्या है कि two by two pi by mu की वैल्यू रख देना है। तो आप जानते हो कि जो टू पाई बाई म्यूम है उसका जो देखिए ये जो होता है, ये हम जानते हैं कि mu mu by two pi की जो वैल्यू होती है वो होती है टेन के पावर माइनस, ये दो गुणित दस के पावर माइनस सात, ठीक है, माइनस सात। अगर ये है टू पाई बाई म्यूम तो यानी ये हो जाएगा वन अपान के टू इंटू टेन के पावर माइनस सेवन, ठीक है, ये ऐसे हो जाएगा, ये उल्टा हो गया तो ये भी क्या हो गया, उल्टा हो गया। तो इसकी वैल्यू को आप यहाँ पे पुट करोगे तो आएगा क्या, one upon two into ten के पावर माइनस सेवन इंटू जो ये आर है यानी इसकी जो वैल्यू दिया है उसको पुट कर देंगे, यहाँ पे आर की वैल्यू दिया है तो ये दिया है आपका दो गुणित दस के पावर माइनस दो इंटू चुंबकीय क्षेत्र की टेस्ला का मान दिया है दस के पावर माइनस सिक्स, ठीक है। अगर इस क्वेश्चन को आप एग्जाम में सॉल्व करोगे तो ऐसे नहीं करना, आपको पहले कर देना है कि दिया है, जो जो दिया रहेगा उसको लिख लेना है, उसके बाद हल लिख कर काले पेन से उसके बाद सॉल्व करना है, ठीक। यहाँ पे मैं आपको बता दे रहा हूँ, यहाँ पे प्रैक्टिस समझिए हो रहा है। तो आई यानी जो धारा है उसकी जो वैल्यू निकल कर आएगी, तो ये दो से दो क्या हो गया, चले गए सब ऊपर। अब बचा क्या, जो बचा उसको आप ऐड कर दो। देखिए मल्टीप्लाई में घाते जुड़, जैसे छः और दो को ऐड करोगे तो दस के पावर माइनस नौ हो जाएगा, और बचा क्या दस के पावर माइनस सात, ये नीचे वाला।
अब देखिए क्या होगा कि ये सात जाएगा ऊपर तो हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा दस के पावर माइनस नौ और गुणित दस के पावर प्लस सात। अब इन दोनों को ऐड करोगे तो आएगा क्या आपका, आ जाएगा यानी नौ में से सात गया तो दो, तो माइनस का दो एम्पियर, ठीक है, ये आ जाएगा आपका आंसर। इसके बाद नेक्स्ट और इम्पॉर्टेंट देख लेते हैं क्वेश्चन, तो वह है एक लंबे सीधे तार में 10 एम्पियर वैद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, इसमें 10 सेमी दूरी पर स्थित बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ये भी बहुत ही important question है स्टूडेंट। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आपको ज्ञात करना, आई की वैल्यू इसमें दे रखा है 10 एम्पियर, ठीक है, और इसमें दूरी दे रखा है आर बराबर दस गुणित दस के पावर माइनस दो, इसको किसमें चेंज कर दिया, मीटर में हमने चेंज कर दिया, ये सेमी में है तो दस के पावर माइनस दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये क्या हो जाएगा, मीटर में बदल गया। अब इसमें हमें क्या निकालना है, चुंबकीय क्षेत्र बी बराबर क्वेश्चन मार्क कर देंगे तो हम जानते हैं कि बी बराबर स्टूडेंट होता है म्यू बाई फोर पाई, ठीक है, इंटू आई बाई आर, <clears throat> ये हम जानते हैं। तो इसकी जो वैल्यू होती है तो इसको आप लिख सकते हो यहाँ पे म्यू बाई फोर पाई, ये आपकी बोर्ड पेपर जो होता है उसमें दे रखा होता है, ठीक है, ये इसकी वैल्यू दे रखेगा तो आपको बी बराबर हो जाएगा टेन के पावर माइनस सेवन, आई की वैल्यू क्या दे रखा है दस एम्पियर, दस बटे के जो आर है उसकी भी वैल्यू दे रखा है, तो इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, यानी कि ये हो जाएगा दस गुणित दस के पावर माइनस दो, तो दस से दस को कट गया तो आपके पास बचा क्या, बी बराबर दस के पावर माइनस सात बटे दस के पावर माइनस दो, ये ऊपर जाएगा, मल्टीप्लाई का नियम कहता है ऊपर जाएगा तो टेन के power minus seven into ten के पावर प्लस टू हो जाएगा। अब देखिए मल्टीप्लाई में जो पावर होती है वो ऐड हो जाती है, माइनस सात और दो को ऐड करेंगे तो आपको टेन के पावर माइनस फाइव, ठीक है, टेस्ला आ जाएगा। इसका चुंबकीय क्षेत्र का मतलब टेस्ला, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र को टेस्ला नहीं खोजा था तो वो अपने नाम पे इसका मात्रक दे दिए थे। इसके बाद नेक्स्ट और important question की बात कर ले तो एक electron zero point one newton ampere metre के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत दस के पावर पाँच मीटर पर सेकंड चाल से प्रवेश करता है, इलेक्ट्रॉन पर लॉरेंज बल का मान ज्ञात कीजिए। तो हम लॉरेंज बल बराबर जानते हैं F equal Q V V sine theta, ठीक है। तो ये, ये कैसा प्रवेश कर रहा है, लंबवत, लंबवत यानी साइन नब्बे अंश रख देंगे तो साइन नब्बे अंश जब आप रखोगे तो साइन नब्बे अंश की वैल्यू वन होती है, तो ये हो जाएगा वन, इसका कोई मतलब नहीं, तो आपका निकल कर आएगा क्यू वी वी। तो स्टूडेंट इसमें दे रखा है ये चुंबकीय क्षेत्र का मान दे रखा है, यानी बी इक्वल दे रखा है जीरो पॉइंट वन, इसके बाद चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत, ये इसकी चाल दे रखा है, यानी भी की भी वैल्यू दे रखा है टेन के पावर फाइव मीटर पर सेकेंड। अब आपको ये क्यू एक इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन की जो वैल्यू होती है आप जानते हो, ई इक्वल चार्ज इस पे one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस, ठीक है, ये होता है। अब हमको निकालना क्या है, अब इस पे लगने वाला बल यानी एफ इक्वल हम लिख देंगे यहाँ पे एफ इक्वल क्वेश्चन मार्क। अब एफ की जो वैल्यू है उसको आप सिंपली निकाल सकते हो one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस। स्टूडेंट ये सब क्वेश्चन का बार बार प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि ये क्वेश्चन आते हैं। वी की जो वैल्यू, इसकी जो वेलोसिटी दिया है वो टेन के पावर फाइव है, इसको आप पुट कर दोगे सिंपली। और उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं चुंबकीय क्षेत्र की जो वैल्यू वो होता है जीरो पॉइंट वन दिया है, ये हो गया। अब इसके बाद एफ इक्वल हो जाएगा, ये इसका मल्टीप्लाई कहीं करना नहीं, वन पॉइंट सिक्स ही रहने देना है। अब इसके बाद इसका मल्टीप्लाई ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, इसमें से पाँच जाएगा तो दस के पावर माइनस चौदह, ठीक है, इंटू जीरो पॉइंट वन। अब देखिए इसका इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने क्या आ जाएगा, इसका मल्टीप्लाई इसमें करोगे तो जीरो पॉइंट वन सिक्स, आप चाहो तो कर कर देख सकते हो ना। ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ये। अब इसका मात्रक क्या हो जाएगा, आप मात्रक स्वयं कमेंट कर कर बताइएगा, अगर आपको पता होगा तो, नहीं होगा तो मैं खुद नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।